नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में दो चीज़ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले क्वार्टर वन रिजल्ट और साथ साथ लोन की भी बात डिस्कस करेंगे इसी वीडियो के अंदर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब वाला बटन और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। पैसे नहीं लगते हैं दोस्तों, लाइक करने के, शेयर करने के पैसे नहीं लगते हैं, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और लाइक कीजिएगा चैनल को। तो सबसे पहले रिजल्ट की बात कर लेते हैं। रिजल्ट इस क्वार्टर में अगर आप रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू करीबन करीबन चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ से ऊपर रहेगा। आपको पंद्रह हज़ार करोड़ के करीब करीब भी रेवेन्यू जाता हुआ दिखाई दे सकता है। क्यों कह रहा हूं मैं? क्योंकि सोलर प्रोजेक्ट कंप्लीट हुए हैं आपके यार, और वही मेन फीचर रहेगा, ये ध्यान रखिएगा। नौ अगस्त के दिन अभी सात सौ सत्तर करोड़ का प्रॉफिट था, प्रॉफिट हज़ार करोड़ को पार कर सकता है, ये भी याद रखिएगा। नेट प्रॉफिट की बात कर रहा हूं मैं, सात सौ सतहत्तर करोड़ से बढ़ के हज़ार करोड़ के करीब हो सकता है। और रिजल्ट इतना अच्छा, मुझे सबसे ज़्यादा जिसमें इंटरेस्टेड रहेगा वो रहेगा सोलर प्रोजेक्ट जो कंप्लीट हुए हैं। अगर सोलर प्रोजेक्ट कंप्लीट हुए होंगे तो उनका जो रेवेन्यू आना है वो सबसे मज़ेदार होने वाला है और प्रॉफिटेबिलिटी वो कितना देके जा रहे हैं। साथ ही साथ ये ध्यान रखिएगा TATA Power की करंट लाइबिलिटीज़ करीबन पैंतालीस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस करोड़ की हैं। ये लाइबिलिटीज़ बयालीस हज़ार करोड़ से बढ़ी हैं और ये याद रखिएगा ये और भी बढ़ सकती हैं, बट इन्हें कंट्रोल में रखना होगा TATA Power को। और इसके रिगार्डिंग भी बड़ी अनाउंसमेंट्स हो सकती हैं रिजल्ट वाले दिन, ये याद रखिएगा नौ अगस्त के दिन पे। और यही मेन एस्पेक्ट रहेगा। देखिए डिविडेंड विविडेंड मिलने वाला है नहीं, डिविडेंड की बातें कुछ होंगी नहीं क्योंकि साल में एक ही बार डिविडेंड देता है स्टॉक। तो इसलिए याद रखिएगा स्टॉक चाहे दो हज़ार रुपये का हो, स्टॉक के बिजनेस पे भरोसा होना चाहिए। और बिजनेस कौन सा? सोलर वाला। सोलर और विंड पावर पे जितना अगर इन्होंने एम्फेसिस दिया होगा, इनके प्रोजेक्ट पूरे होंगे तो स्टॉक के उतना दो हज़ार पे जाने के चांसेस होंगे और बीस रुपये भी जा सकता है अगर उस प्रोजेक्ट में अच्छे नहीं हुए होंगे तो। तो जो कमेंट्री प्रवीर सिन्हा जी ने की है उसके हिसाब से सोलर प्रोजेक्ट कंप्लीट हुए हैं इस बार, तो ध्यान रखिएगा सबसे ज़्यादा जो क्वार्टर वन रिजल्ट में नजर रखने वाली बात होगी और आपको बताऊंगा वो सोलर प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग होगी। धन्यवाद।